आज मैं आपके लिए कोकरोल की सब्ज़ी लेकर आई हूँ, जिसको हम बहुत ही इजी तरीके से बनाएंगे हमेशा की तरह। कोकरोल खाना आपको पसंद नहीं है ना, तो आप ये वीडियो देखिएगा, आप इसको खाना पसंद करने लगेंगे। बिल्कुल ही सिंपल तरीके से बनाएंगे। इसे kakode ki sabji भी बोलते हैं। आपके इधर क्या बोलता है आप कमेंट कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने इसको पहले साफ़ किया है। जब आप इसको काटते हैं ना, उससे पहले इसके ऊपर जो हल्का हल्का गंदा रहता है उसको अच्छे से ऐसे चाकू से काट के निकाल दें, डंठल को काट दें, उसके बाद धो लें, उसके बाद इसको काटें सब्ज़ी के लिए। ये बरसात के मौसम में मिलने वाला सब्ज़ी होता है, तो इसके ऊपर में है ना बहुत सारा गंदगी रहता है, तो इसको ठीक से साफ़ करना ज़रूरी होता है। छीलना नहीं है, बस ऐसे हल्का हल्का जहाँ ज़्यादा लगे गंदा उसको काट देना है, फिर उसको अच्छे से रगड़ के दो तीन पानी से धो लेना है और उसके बाद काटना है। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम कोकरोल लिया है। अब इसको हम काट लेंगे। तो काटने के लिए ना पहले ऐसे बीच से एक कट लगाना है आपको, उसके बाद आप चाहें तो इस तरीके से भी काट सकते हैं। ऐसे में छोटे पीसेस होंगे और जब इसे लंबा काटेंगे तो ऐसे में बड़े बड़े पीसेस होंगे। तो अगर छोटा पीस चाहिए तो ऐसे काट लें और बड़ा बड़ा पीस चाहिए तो ऐसे लंबे में काटें। मैंने इसको बड़े बड़े टुकड़ों में काटा है, क्योंकि हम जिस तरीके से इसको बनाएंगे ना उसमें बहुत सारा मसाला रहेगा, तो इसको बड़ा बड़ा पीस रखना ही पड़ता है। तो यहाँ पर मैंने इसको इस तरीके से काट लिया है। सभी सब्जी को कोशिश करें जो सब्जी सॉफ्ट है वो लेने का। इसके बाद चलिए बनाते हैं। तेल गरम करेंगे तो इसको हमें फ्राई करना है, तो उसके लिए थोड़ा सा ज़्यादा तेल यहाँ पर डालना पड़ेगा। बाद में इसी तेल में हम सब्जी बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने पाँच से छः चम्मच तेल डाला है। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। मैं यहाँ पर सरसों तेल में बना रही हूँ, इसमें इसका स्वाद बहुत बढ़िया आता है। अब उसमें कटा हुआ kakode को डाल के इसको पाँच से सात मिनट के लिए ऐसे भून लेंगे, या इसको तब तक भूनें जब तक ये हल्का सा फ्राई हो जाए, फिफ्टी परसेंट पक जाए, वहाँ तक इसको भूनना है। तो मैं इसको ढक देती हूँ, इससे ये भूनने के साथ साथ सॉफ्ट भी हो जाएगा। तो बाद में सब्ज़ी पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से दिखने लगेगा। एक एक देखिए फ्राई हो गया है, बाकी ये सॉफ्ट हो जाता है। बहुत ही जल्दी पकने वाली सब्ज़ी है ये। तो अब इसको हम निकाल के दूसरे बर्तन में रख लेंगे। उसके बाद इसी में हम सब्ज़ी बनाएंगे। तो मैं इसको तेल को ऐसे साइड करके निकाल रही हूँ, जिससे जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो नीचे कढ़ाई में रह जाए, जिसमें हम सब्ज़ी फ्राई करेंगे। यहाँ पर मैंने एक साथ ही तेल डाल दिया था। यहाँ पर बहुत सारा तेल है तो और तेल नहीं डालना है। इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा और चौथाई चम्मच यहाँ पर सरसों का दाने डालेंगे। ये दोनों का फ़ौरन इसमें डालेंगे। उसके बाद जैसे ही ये जीरा और सरसों पक जाता है, हल्का सा कटा हुआ प्याज डाल दें। प्याज को भी मैंने यहाँ पर लंबे में काटा है, कोकरोल को भी लंबे में काटा है। इस सब्जी में मैंने एक तरीके से ही सब्जी को चॉपिंग किया है, मतलब कट किया है। तो यहाँ पर प्याज को हल्का सा भून लेंगे, बिल्कुल फ्राई नहीं करना है, हल्का सा भून लेना है दो तीन मिनट के लिए। प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, उसके बाद इसमें कटा हुआ टमाटर डालेंगे। यहाँ पर हमने ढाई सौ ग्राम ककोड़ा में दो प्याज, एक टमाटर, चार पाँच लहसुन कटा हुआ, दो हरी मिर्च कटा हुआ और एक अदरक का टुकड़ा डाला है। आप चाहे तो यहाँ पर अदरक और लहसुन का पेस्ट एक चम्मच डाल सकते हैं। हम ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना रहे हैं, मैंने यहाँ पर सब चीज़ काट के डाला है, कोई भी पेस्ट नहीं डाला है। आधे चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधे चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और यहीं पर एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और एक चौथाई चम्मच Garam masala डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे कलर के लिए, वन थर्ड स्पून हल्दी पाउडर डाल दें। अब इसको एक मिनट के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा देर भूनना नहीं है, नहीं तो मसाला हमारा जलने लगेगा। यहाँ पर हीट को कम कर दें अगर आप गैस पर बना रहे हैं तो। इसके बाद इसमें हमने जो सब्ज़ी फ्राई करके रखी है वो डाल देंगे। तो यहाँ पर मैं इसको डाल देती हूँ। सब्ज़ी हमारी आधी पकी हुई है, अभी इसको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जब हम फ्राई किए थे उस टाइम में ये पक गया था। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, एक चम्मच नमक डाल दें छोटे चम्मच से। और यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालेंगे, पानी बहुत ही कम डालना है। गैस को कम करके जिस चीज़ पर आप बना रहे हैं उसका हीट को कम करके उसी में सब्ज़ी को पकाना है, उसी से सब्ज़ी का स्वाद आएगा। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल दिया जिससे कि हमारा जो मसाला है वो नीचे से जले नहीं। इसको एक अच्छा सा मिक्स देंगे और सब्ज़ी को ढक कर पकने के लिए रख देंगे। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको पकने में, सब्ज़ी बहुत ही जल्दी पक जाती है। पाँच मिनट में आपकी सब्ज़ी बन के तैयार हो जाएगी। नहीं तो आप क्या करें, इसको बीच में एक बार चेक कर लें। सब्ज़ी अगर नहीं पका है तो इसको फिर से ढक के फिर से पकने दें दो मिनट के लिए। उसके बाद आप एक कोकरोल को ऐसे काट के दबा के देख लें कि सॉफ्ट हो गया है। इसका मतलब हमारा जो सब्ज़ी है वो बन के तैयार है। बहुत स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है। रोटी और पराठा के साथ तो ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है और गरम गरम राइस के साथ भी अच्छा लगता है। आपको जैसे पसंद हो वैसे खाएं। अगर आपको धनिया का पत्ता पसंद है तो ऊपर से थोड़ा सा धनिया का पत्ता इस तरीके से डाल दें, खुशबू अच्छी आती है, देखने में भी बढ़िया लगता है, सब्ज़ी का स्वाद भी बढ़ जाता है। तो ये हमारी बारिश के मौसम में खाए जाने वाली कोकरोल की सब्ज़ी बन के तैयार है। आपके इधर इसे किस नाम से बुलाता है आप हमें कमेंट कीजिएगा। हमारे इधर चठेल भी बोलते हैं, कोकोरा भी बोलते हैं, कोकरोल भी बोलते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें।